Hello everyone, welcome to my channel Library Affairs. तो बच्चों, जैसा कि मैंने अभी लास्ट वीडियो में आपको बता रखा है कि अब हम लोग जो है blie-227 practical शुरू कर रहे हैं, सारी चीज़ें उसकी समझना। तो जो blie-227 आपका practical है, जो लास्ट वीडियो मैंने बताई थी आपको, उसमें आपको मैंने सारा फॉर्मेट बता ही रखा है। आप अच्छे से फॉर्मेट को प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि बेटा फॉर्मेट इंपॉर्टेंट है। अगर आपको फॉर्मेट आ जाएगा तो मतलब आपको सब कुछ आ गया। सिर्फ फॉर्मेट में रखना AACR-2R का एक मेन फंडा है, ठीक है। तो फॉर्मेट को आपने दो तीन बार जब प्रैक्टिस कर लेंगे तो फिर आप ये क्वेश्चंस लगाना चालू करेंगे। तो ये जो क्वेश्चंस आज मैं आपको शुरू करती हूँ, ये जो पार्ट है वीडियो का, इसमें जो है ये हम आपका single author का जो क्वेश्चन है ये शुरू करेंगे। सारी चीज़ें डिटेल में समझेंगे। फॉर्मेट का जो वीडियो है, जिन बच्चों ने नहीं देख रखा है लास्ट मेरा वीडियो, वो इससे पहले वाला वीडियो देखें जो पार्ट वन वीडियो है, ठीक है। ये मेरा पार्ट टू वीडियो है, तो उसको पहले देख लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए, दो तीन बार लिख के प्रैक्टिस कर लीजिए, तब इस वीडियो को देखिए। और बिना स्किप किए हुए वीडियो आपको लास्ट तक देखनी है, तभी आपको एक छोटी से छोटी बारीक चीज़ें समझ में आएंगी। अदरवाइज अगर कुछ भी मिस हो गया तो ये चीज़ ऐसी है कि एक डॉट, एक पॉइंट, एक सेमी कोलन भी आपके मार्क्स कटवा देता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने एक एग्जाम्पल ले रखा है बच्चा, ये जो एग्जाम्पल है ना, ये मैंने आपके blie-227 की बुक से ही निकाला है, ठीक है। बुक से इसलिए निकाला है ताकि आप पहले एक बार देख लें मेरा ये वीडियो, अच्छे से समझ लीजिए, फिर एक बार बुक खोल के अपने सामने रख लीजिए। जब आप उसको प्रैक्टिस कर रहे हैं आप उसमें भी देख सकते हैं। जिन बच्चों के पास बुक नहीं है वो परेशान ना हो, वो मेरे TELEGRAM CHANNEL पे ज्वाइन हो जाए, मैं लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे मैं जो क्वेश्चन है उसकी फ़ोटो क्लिक करके वहाँ दे दूंगी, ठीक है, ताकि आप वहाँ से प्रैक्टिस कर लें क्वेश्चन को देख के अपनी कॉपी या रजिस्टर में। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, ये एग्जाम्पल आपकी बुक में अवेलेबल है। देखिए जो मैंने ये फर्स्ट एग्जाम्पल लिया है बेटा, ये single author का है। जब भी कोई बुक प्रिंट होती है, छप-, छापी जाती है, तो उसको कोई ना कोई ऑथर लिखता है। तो कभी कोई एक ऑथर लिखता है, कभी दो ऑथर ज्वाइन होके लिखते हैं, कभी तीन ऑथर लिखते हैं, कभी तीन से ज़्यादा ऑथर भी लिखते हैं। तो हम जो फर्स्ट एग्जाम्पल शुरू कर रहे हैं ये आपका single author का एग्जाम्पल है, ठीक है। हम दो ऑथर का भी देखेंगे, हम थ्री ऑथर्स का भी देखेंगे, हम मोर देन थ्री ऑथर्स का भी देखेंगे, सारी चीज़ें देखेंगे, लेकिन अभी इस वाली वीडियो में हम single author का देखेंगे एग्जाम्पल। तो चलिए अब देखिए, जो आपको AACR-2R में जो क्वेश्चन मिलेगा वो कुछ इस तरीके का क्वेश्चन होगा, ठीक है। ये देख लीजिए, देख रहे हैं आप ये अच्छे से, कुछ इस तरीके का क्वेश्चन होगा आपका। ये जो पूरा है ना बच्चा, ये पूरा क्वेश्चन है यहां से लेकर यहां तक। ये मत सोचिएगा ये बॉक्स है तो ये क्वेश्चन है, ये नीचे दी हुई वेस्टेज है, ये फुल क्वेश्चन है आपका। और आपको अब इस क्वेश्चन को देखते हुए क्या बनाना होगा, कैटलॉगिंग कार्ड, जो कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बता रखा है कि कैटलॉगिंग कार्ड बनाने रहते हैं आपको, मेन एंट्री करनी रहती है, एडेड एंट्री करनी रहती है, सारी चीज़ें बता रखी हैं मैंने। तो अब इस क्वेश्चन को देखते हुए जो हमारा कैटलॉगिंग का कार्ड बनेगा, पहली बात तो अब इसमें जो जो चीज़ें हैं उनको समझ लीजिए, तभी आपको पता चलेगा कि हमें भरना क्या है उस कैटलॉगिंग कार्ड में। तो शुरू करिए। फर्स्ट है आपका, देखिए इस बॉक्स में जो चीज़ें दी हैं पहले उनको देखिए। First is introduction to digital technology. ये क्या है आपका, ये जो ऊपर दिया हुआ है ये क्या है आपका, दिस इज टाइटल। मान लीजिए यहां मैं लिख दे रही हूं, ठीक है, दिस इज टाइटल, किसी बुक का टाइटल है ये, ठीक है, जो ऊपर दिया रहेगा वो हमारा टाइटल हो जाएगा। थर्ड एडिशन, मतलब कि ये बुक का थर्ड एडिशन है, ये तो साफ नाम से समझ में आ रहा है कि ये क्या दिया हुआ है, this is edition. Okay, now Louis Naslewski, अब ये जो लुइस नैसलेस्की है ये है author of the book, so he is the author. एक ही नाम दिया है तो मतलब सिंगल ऑथर है, दूर से क्वेश्चन देख के पता चल रहा है एक ऑथर है तो सिंगल ऑथर है, ठीक है। अब now he is professor department of electrical and computer technology. तो ये, ये प्रोफेसर हैं, मतलब ये बुक की डिटेल्स दे रखी है बेटा, तो ये ऑथर है। हमें जो जो चीजें नीडेड है हम वो वो निकाल कर रख ले रहे हैं। प्रोफेसर है department of electrical and computer technology के। अब हम आते हैं, अब आप खुद समझिए कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के अगर ये प्रोफेसर हैं तो ये कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते होंगे? भाई ऑब्वियस सी बात है ये पढ़ाते होंगे कंप्यूटर। देखिए बच्चा, हर जो आपको क्वेश्चन दिया होगा उसमें अलग से सब्जेक्ट का नाम मेंशन नहीं होगा, आपको अपनी बुद्धि की समझ लगा के उस सब्जेक्ट का नाम निकाल कर लिखना होगा, ठीक है। तो हमें, हमने देख लिया इलेक्ट्रिकल और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी अगर कोई प्रोफेसर पढ़ाता है तो वो कंप्यूटर सब्जेक्ट का टीचर हो गया, निकाल लिया हमने कंप्यूटर, ठीक है। अब हम आते हैं Queensborough community college of city university of New York, ठीक है। अब ये आइए, बाकी इन सारी चीजों में हमारा काम की नहीं है। अब इधर आइए, जॉन वीले एंड सन्स। अब आप, आपने बहुत जगह लिखा देखा होगा and sons, private limited, cooperative, जिस जिस तरीके के ऐसी हेडिंग है, मतलब ये क्या है, ये पब्लिशर हैं जिन्होंने इस बुक को पब्लिश किया है। तो जॉन वीले ये कौन है, ही इज पब्लिशर, ठीक है, ये पब्लिशर है, लिख लिया हमने। नाउ अब ये किस सिटी में बुक पब्लिश हुई है, न्यूयॉर्क में, दूर से दिख रहा है हमको।
इस बॉक्स से हमको काम की चीज मिल गई, ठीक है। अब हम आते हैं जो अदर इंफॉर्मेशन दी हुई है। नाउ ये है कॉल नंबर, ये तो साफ साफ दिख रहा है कि this is call number. Call number क्या होता है, मैंने आपको बता रखा है, call number is a combination of class number plus book number. ये जो नंबर्स में दिया है ये क्लास नंबर है और जो ये अल्फाबेट्स में दिया है ये आपका बुक नंबर है और ये पूरा कहलाता है कॉल नंबर। मैंने आपको कल बताया था कि जब हम मेन एंट्री करेंगे तो उसमें कॉल नंबर की, जो कॉल नंबर है वो हम लोग पुटअप करेंगे, तो ये कॉल नंबर दिया हुआ है। फिर एक्सेशन नंबर, ये भी मैंने बताया था आपको कल कि टेबल में कहाँ रखना है एक्सेशन नंबर को, ठीक है। तो ये एक्सेशन नंबर है। पेजेस दिए गए हैं आपको, date of publication of the third edition दिया गया है कि किस ईयर में पब्लिश हुआ है। ये आपको क्या मेंशन है, ये आपको ईयर मेंशन है कि ये बुक किस ईयर में पब्लिश हुई है। Now size, size आपको मेंशन है। Other information given on the back, revise edition of introduction to digital of the title, sorry digital technology second edition 1977। तो ये आपको अदर इंफॉर्मेशन दी गई है, इसमें ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। तो जो जो इंपॉर्टेंट थी वो सारी इंफॉर्मेशन हमने निकाल ली है। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी, ये भी और ये भी, और बाकी जो मैंने ऊपर लिखी है ये तो सारी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन समझ में आ गया आपको? क्वेश्चन से हमें एक्सट्रैक्ट क्या क्या करना है कैटलॉगिंग कार्ड बनाने के लिए, वो हमने सब निकाल कर रख लिया। तो अब देखते हैं हम कि कैटलॉगिंग कार्ड कैसे बनाना है। देखिए, ठीक है, अब देखिए कैटलॉगिंग कार्ड आ गया। मैंने ऊपर हेडिंग डाली है for a single author. Single author के लिए फर्स्ट हेडिंग हम क्या डालेंगे, मेन एंट्री। देखिए बच्चों, मैंने रेड पेन से और ब्लैक पेन से यूज करके बनाया है, लेकिन आपको एक सिंगल कलर के पेन को, आप ब्लू पेन ले लीजिएगा और उसी से हेडिंग मान लीजिए आप ब्लैक पेन से डाल दीजिएगा, लेकिन अंदर का जो मैटर है वो आपको ब्लू पेन से ही लिखना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखिए एक कलर का पेन रहेगा तो बहुत अच्छा रहेगा बनाने में, ठीक है। तो चलिए हम लोग कार्ड, कार्ड का साइज मैंने कल आपको बताया था, जो मतलब प्रीवियस वीडियो मैंने उसमें बता रखा है कि फाइव बाई थ्री का कार्ड लेना है इंचेस में। तो मेन एंट्री का कार्ड बना लिया हमने, एक होल कर दिया पंच, ठीक है। होल मतलब पंच का मतलब है हमने एक होल को ड्रॉ कर दिया है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं कि मेन एंट्री कैसे करनी है। तो आ जाइए, नीचे रख लेती हूं मैं, देखिए आपको क्वेश्चन से दिखता रहेगा। ये देखिए, ये क्या लिखा है बेटा मैंने? Call number. Call number previous video में मैंने बता रखा है कि कॉल नंबर आपको किससे लिखना है। सब कुछ तो आप पेन से लिखेंगे, लेकिन कॉल नंबर आपको पेंसिल से ही लिखना होगा। This is the rule, ये भूलिएगा नहीं। सिर्फ इसी को पेंसिल से लिखना है, बाकी आप नॉर्मल जो है वो सारा काम पेन से करेंगे, ठीक है। सिर्फ आपको कॉल नंबर पेंसिल से लिखना है। तो कॉल नंबर ये देखिए लिखा हुआ है, लिखा हुआ है पूरा कॉल नंबर, नंबर और एन ए एस। तो नंबर हमने लिख दिया ऊपर और एन ए एस नीचे लिख दिया। एन ए एस क्या है? बुक नंबर है। और ये कोशिश करिएगा कि आपका इसी बॉक्स में आ जाए, ठीक है। बहुत इसको थोड़ा और बड़ा हो रहा है तो मान लीजिए ये आपको सेकेंड इंडेंशन तक आ जाए। सेकेंड इंडेंशन, फर्स्ट इंडेंशन ये प्रीवियस वीडियो में बता चुकी हूं मैं, ठीक है। सेकेंड इंडेंशन से बाहर नहीं जाना चाहिए। कॉल नंबर आपने लिख दिया पेंसिल से, उसके बाद एक्सेशन नंबर, एक्सेशन नंबर कितनी लाइन छोड़ने के बाद लिखना है? चार लाइन छोड़ने के बाद पांचवी लाइन में एक्सेशन नंबर डाल दीजिए। एक्सेशन नंबर भी यहाँ पे दिया हुआ है, ये देखिए सब कुछ आपको दिया हुआ है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं जो आपको मेन एंट्री करनी है। तो शुरू करते हैं हमारी मेन एंट्री। मेन एंट्री में कल मैंने बताया था यहाँ पे क्या आएगा, नेम ऑफ ऑथर। और नेम ऑफ ऑथर कैसा आएगा? उल्टा आएगा नाम। उल्टा का मतलब है सर नेम पहले आएगा और मेन नेम बाद में आएगा। तो इनका नाम क्या था? लुइस नेस्लेस्की। लुइस नेस्लेस्की में इनका जो सर नेम है वो पहले आ गया, बीच में हम लगाएंगे कॉमा और फिर इनका फर्स्ट नेम आएगा। कॉमा लगाना बहुत जरूरी है, ये सब कॉमा, कोलन, फुल स्टॉप अगर ये सब आपने नहीं लगाए तो आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे, ठीक है। फिर हमने नाम लिख दिया ऑथर का उल्टे फॉर्म में। उल्टा का मतलब है कि सरनेम पहले और फर्स्ट नेम बाद में। अब हम शुरू करते हैं कैसे, टाइटल का नेम लिखने से। और टाइटल का नेम लिखने कहाँ से शुरू करना है हमको? हमको सेकंड इंडेंशन से टाइटल का नेम शुरू करना है। तो चलिए सेकंड इंडेंशन से शुरू किया हमने। टाइटल का नाम क्या था? Introduction to digital technology. Second indentation से हम शुरू तो करेंगे, लेकिन जब कंटिन्यू करते रहेंगे तो हम फर्स्ट इंडेंशन से कंटिन्यू करते रहेंगे। जब फुल स्टॉप हमको जहां लगाना है और कुछ नई चीज लिखनी है, वो नई चीज सेकंड इंडेंशन से लिखी जाएगी। अदरवाइज जब आप एक बार आपने सेकंड इंडेंशन से शुरू किया तो कंटिन्यू आपका फर्स्ट इंडेंशन से होता रहेगा, ठीक है। तो पहले हमने टाइटल का नेम लिख दिया, इंट्रोडक्शन टू डिजिटल टेक्नोलॉजी, यही तो टाइटल था, introduction to digital technology. Slash लगाया हमने और ऑथर का नाम लिखा। अब यहाँ पे ऑथर का नाम उल्टा नहीं लिखना है, यहाँ पे एकदम सीधा सीधा ऑथर का नाम आ जाएगा। सीधा है, सीधा आ गया। यहाँ पर एक डॉट लगा दीजिए, बहुत जरूरी है सारी चीजें, डॉट लगा दिया। उसके बाद एक हाइफन लगाइए और एडिशन लिखिए, थर्ड एडिशन यहाँ दिया हुआ है, थर्ड एडिशन हमने लिख दिया। अब यहाँ पे देखिए आपको इंग्लिश जो है इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा है थर्ड एडिशन, लेकिन आपको यहाँ पे न्यूमेरिकल फॉर्म में लिखना है। थ्री बनाइए, आर डी लिखिए और एडिशन में ई डी डॉट कर दीजिए। मान लीजिए फोर्थ होता तो फोर टी एच, ठीक है, फिफ्थ होता तो फाइव टी एच, सेकेंड होता तो सेकेंड और एन डी, ऐसे लिखना है। तो थर्ड है तो थ्री आर डी, एडिशन में ई डी डॉट लगा दिया, हाइफन बनाया। अब सिटी का नाम या प्लेस का नाम, प्लेस आ गई हमारी न्यूयॉर्क, ये आ गई हमारी न्यूयॉर्क प्लेस थी हमारी, प्लेस आ गई, ओके, ये प्लेस आ गई। दो कोलन बनाइए। अब यहाँ पे किसका नाम आएगा, पब्लिशर का नाम। ये पब्लिशर थे, ये देखिए ये पब्लिशर है, सिर्फ एंड सन्स नहीं लगाना है, सिर्फ आपको पब्लिशर का नेम लिखना है। तो पब्लिशर का नाम जॉन वीली है, जॉन वीली हमने पब्लिशर का नाम लिख दिया। उसके बाद कॉमा लगाइए, ईयर ऑफ एडिशन लिख दीजिए 1983, ये लिखा हुआ है ईयर 1983, ईयर लिख के ये डॉट लिख दीजिए। यहाँ पे आपका इतना डेटा खत्म हो गया। अब आप थोड़ा सा गैप देंगे और पेजेस मेंशन करेंगे। अब नई कोई चीज लिखनी है तो मैंने कैसे बताया, नई चीज आप जो है ये आप सेकेंड इंडेंशन से लिखना शुरू करेंगे। तो नंबर ऑफ पेजेस लिखना है, ये आपके पेजेस लिखे हुए हैं, एज इट इज आप नोट कर दीजिए। ये आपके रोमन न्यूमरल फॉर्म में लिखा है सेवन कॉमा फाइव थ्री सिक्स, ये देखिए लिखा हुआ है। अब पेजेस है तो पेजेस का हम सिर्फ पी, जो स्मॉल अल्फाबेट पी होता है वो स्मॉल अल्फाबेट हमने पी लिखा और डॉट बना दिया। उसके बाद लगाइए सेमी कोलन, सॉरी हाँ सॉरी सेमी कोलन लगाइए और उसके बाद लिखिए size of the book. Size of the book क्या है, 23 सेंटीमीटर। ये देखिए साइज लिखी हुई है 23 सेंटीमीटर डॉट डॉट मतलब ये यहाँ पे खत्म हो गया। अगर आईएसबीएन नंबर दिया होता तो आईएसबीएन नंबर हम लिखते, लेकिन हमें डेटा में तो आईएसबीएन नंबर दिया ही नहीं है तो हम नहीं लिखेंगे, ठीक है। अब हम आ जाते हैं ये पार्ट पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पार्ट से हमको पता चलता है कि हमको कितनी एडेड एंट्री करनी है। एडेड एंट्री का मतलब है कितनी चीजें एक्स्ट्रा हैं जिनकी हमें एंट्री करनी है। तो अभी हमें किस किस की एंट्री करनी है, देखिए एक तो हमें सब्जेक्ट की एंट्री करनी है, ठीक है। तो सब्जेक्ट हमने आपको क्या बताया था, सब्जेक्ट मैंने बताया था आपको कि कंप्यूटर सब्जेक्ट है, दिस इज योर सब्जेक्ट, ठीक है। तो एक तो सब्जेक्ट की एंट्री होगी, क्योंकि अभी हमने सब्जेक्ट के बारे में तो कहीं नहीं लिखा है, तो एक सब्जेक्ट की एंट्री होगी, तो वहां सब्जेक्ट ना लिख के आप लिख दीजिए जो भी सब्जेक्ट का नाम है। कंप्यूटर है, कंप्यूटर मैंने लिख दिया। ये वन नंबर जो जनरल आपका वन टू थ्री वाला वन होता है वो वाला वन लिखना है। फिर आप रोमन नंबर वाला वन लिखेंगे, वन लिखा आपने, डॉट लगाया, वन लिख के और वहां पे लिख दीजिए टाइटल, क्योंकि अभी तो मेरी टाइटल की भी एंट्री नहीं हुई है और एक एंट्री अभी मेरे को टाइटल की भी करनी है। तो पहले सब्जेक्ट की एंट्री हो गई, हो मतलब करेंगे हम लोग, फिर हम लोग टाइटल की एंट्री करेंगे। मतलब इस वाले क्वेश्चन में कितनी एडेड एंट्रीज होंगी, दो एडेड एंट्रीज और करनी है। इस पोर्शन से हमको पता चलता है कि कितनी एडेड एंट्रीज और करनी है। तो कितनी करनी है, एक सब्जेक्ट की और एक टाइटल की। ठीक है, तो इतना तो समझ में आ गया आपको कि मेन एंट्री कैसे करनी है। अब हम बात करते हैं सब्जेक्ट की एंट्री और जो है टाइटल की एडेड एंट्री। तो ये आ जाइए, ये देखिए एडेड एंट्री फॉर सब्जेक्ट, ये हेडिंग आप डालेंगे कि एडेड एंट्री फॉर सब्जेक्ट। ठीक है, एडेड एंट्री फॉर सब्जेक्ट जो है आपने हेडिंग डाला, बॉक्स बनाया, सेम साइज का बॉक्स होगा, पेंसिल से आप कॉल नंबर लिखेंगे, फिर पेन, फिर बाकी सारी चीजें पेन से लिखनी है, एक्सेशन नंबर लिखेंगे। अब कल एडेड एंट्री का फॉर्मेट मैंने प्रीवियस वीडियो में बता रखा है, याद है सबको? तो हमें क्या करना है, मैंने बताया था कि जब सब्जेक्ट की एडेड एंट्री होगी तो यहाँ पे नेम ऑफ सब्जेक्ट लिखा जाएगा और किस में लिखा जाएगा, कैपिटल लेटर्स में लिखा जाएगा। ठीक है, आपने सब्जेक्ट का नाम कैपिटल लेटर्स में ऊपर लिख दिया, सेकंड इंडेंशन से लिखेंगे। ठीक है, अब हम फर्स्ट इंडेंशन से, जैसे हमने प्रीवियस वाले कैटलॉगिंग कार्ड में किया है मेन एंट्री वाले में, नेम ऑफ ऑथर कैसा, उल्टा, सरनेम पहले आया, कॉमा लगाया, फर्स्ट नेम आ गया। अब जो मेन टाइटल है, ठीक है, टाइटल लिख दीजिए इंट्रोडक्शन टू डिजिटल टेक्नोलॉजी, जैसे कि ये टाइटल लिखा हुआ है। ठीक है, यहाँ पे आपने सब्जेक्ट लिख दिया, मतलब सब्जेक्ट की एडेड एंट्री आपने कर दी। ठीक है, तो बस टाइटल लिखना है, लेकिन आपको ऑथर का नाम और टाइटल का नेम, ये दोनों चीज लिख के आप एक ब्रैकेट बनाइए। अब पूरी चीजें मेन एंट्री वाले कार्ड की तरीके पूरी चीजें नहीं लिखनी है आपको, सिर्फ आप यहाँ पे एक ब्रैकेट बना के लिख देंगे rest as in the main entry, बाकी सारी चीजें मेन एंट्री की तरह हैं, पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, आप बस ये लिख के और मेंशन कर देंगे। अगर आपने पूरा दोबारा से लिख दिया तो बेटा ये गलत हो जाएगा। ठीक है, पूरा पूरा दोबारा नहीं लिखा जाता और टाइम वेस्टेज भी है। ठीक है, तो ये सब्जेक्ट की एंट्री हो गई। अब हम आते हैं सब्जेक्ट के बाद टाइटल की भी तो करनी है, तो टाइटल के लिए फिर से एक कार्ड बनाया, कार्ड बनाया और कार्ड के ऊपर लिख दिया एडेड एंट्री फॉर टाइटल। ठीक है, टाइटल के लिए फिर से कार्ड बनाया, सेम फाइव बाई थ्री इंचेस का, कॉल नंबर लिखा, किससे लिखा, पेंसिल से लिखा, और एक्सेशन नंबर लिखा। ठीक है, एक्सेशन नंबर लेकिन पेन से, सिर्फ कॉल नंबर पेंसिल से जाएगा। बार बार इस बात को ध्यान में रखिएगा, only call number you have to write in pencil, rest everything you have to write with pen. Okay, तो एक्सेशन नंबर लिखा। अब हमें यहाँ टाइटल की एंट्री करनी है, तो टाइटल क्या था, ये था इंट्रोडक्शन टू डिजिटल टेक्नोलॉजी, लिख दिया हमने title introduction to digital technology. अब हाँ एक बात और, सब्जेक्ट जो है ये हम कैपिटल लेटर्स में लिखते हैं, लेकिन जो टाइटल है वो आप अपनी रनिंग नॉर्मल राइटिंग में लिख सकते हैं, ठीक है, उसको कैपिटल में लिखने की जरूरत नहीं है। और ये भी आप सेकंड इंडेंशन से लिखेंगे। और हाँ सिंगल लाइन में याद रखिएगा, सिंगल लाइन में आना चाहिए। अगर टाइटल बड़ा है तो छोटा छोटा करके लिख दीजिए, अगर छोटा है टाइटल तो आप अपने नॉर्मल हिसाब से लिखिए, लेकिन ये टाइटल एक ही राइट एक ही लाइन में आना चाहिए, दूसरी लाइन में उतरेगा नहीं। तो एक लाइन में आपने लिख दिया सिंगल लाइन में, फिर वही करना है, ऑथर का नेम लिखना है फर्स्ट इंडेंशन से, सरनेम पहले, कॉमा, देन फर्स्ट नेम, ये लिख दिया आपने। उसके बाद अब टाइटल की एंट्री तो हो चुकी है, तो बस आप ब्रैकेट में क्या लिख दीजिए, rest as in the main entry, खत्म। ये है आपकी पूरी double A C R two R की एंट्री। अब मैंने आपको जो प्रीवियस वीडियो है उसमें बता रखा है कि जिनका double A C R two R बनता है उन्हीं की मार्क एंट्रीज भी हम करते हैं, मशीन रीडेबल कैटलॉग, ठीक है। तो मार्क की एंट्री कैसे करेंगे, पहले तो आप टैग्स याद करिए सारे मार्क के, प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको सब कुछ बता रखा है, ठीक है। तो पहले तो आप टैग्स याद करेंगे, दस टैग मैंने आपको निकाल कर इंपॉर्टेंट दे दिए हैं, ठीक है। सारे टैग्स याद करिए, टैग्स के आगे जो कंटेंट है उनको याद करिए, इंडिकेटर याद करिए और सब फील्ड याद करिए। ये कॉमन रहेगा, बस ये वाला डेटा बदलेगा, बता रखा है मैंने आपको। तो आईएसबीएन नंबर क्या है, दिया नहीं हुआ है तो हम नहीं लिखेंगे। डीडीसी नंबर, डीडीसी नंबर क्या है आपका, वही कॉल नंबर लिखना है, लेकिन सिर्फ कॉल नंबर मतलब नंबर वाला लिखना है, आगे जो है वो आपको नहीं लिखना है, आ, क्या कहते हैं, जो अल्फाबेटिकल है वो आपको नहीं लिखना है, ठीक है। उसके बाद हम आ गए जो मेन एंट्री है, मेन एंट्री में जो पर्सनल नेम क्या है, मेन एंट्री में जो पर्सनल नेम है ऑथर का वही लिखा जाएगा। और ऑथर का नाम हम कैसे लिखते हैं, उल्टा, मतलब सर नेम पहले कॉमा फर्स्ट नेम, तो सर नेम लिख दिया, फर्स्ट नेम लिख दिया, फिर आ गए टाइटल, ठीक है, टाइटल, टाइटल, टाइटल है, टाइटल जो आपका यही था इंट्रोडक्शन टू डिजिटल टेक्नोलॉजी, सब कुछ आपको उसी में से भरना है, कुछ भी आपको अपने मन से या सोच के नहीं निकालना है। टाइटल है, लिख दिया टाइटल, ठीक है, introduction to digital technology. Then आ गए हम एडिशन, एडिशन फिर हमने मेंशन था ही थर्ड एडिशन। पब्लिकेशन, कहाँ पे पब्लिकेशन हुआ है, न्यूयॉर्क में हुआ है, और किसने किया है, जॉन वीली ने, और ईयर कौन सा था, 1983। ये तो पब्लिकेशन प्लेस, देन पब्लिकेशन का नेम और ईयर, ठीक है। फिर फिजिकल डिस्क्रिप्शन में क्या आ जाएगा आपके पेजेस और साइज ऑफ बुक, ये पेजेस आ गए। पेजेस में हमेशा याद रखिएगा, पेजेस लिखने के बाद स्मॉल पी आप जरूर लगा देंगे, ठीक है, और साइज ऑफ बुक लिख दिया। फिर सब्जेक्ट की, किस सब्जेक्ट की एडेड एंट्री हुई है, कंप्यूटर की।
ठीक है। और एडेड एंट्री किसी पर्सनल नेम की नहीं, किसी के नेम की नहीं हुई है। फिर एक्सेशन नंबर लास्ट में लिख दीजिए, आपका मार्क 21 का कैटलॉग पूरा हो गया। ये तो बहुत इजी है बनाना। अगर आपने डबल ए सी आर टू का ये कार्ड बना लिया ना तो ये तो बहुत इजी है बनाना, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं आपकी। ये एक, एक क्वेश्चन है, याद रखिएगा, इसीलिए 5 क्वेश्चन मिलते हैं, उसमें से आपको 3 करने रहते हैं। थोड़ा सा बड़ा है लेकिन वेरी इजी है ये करना, ठीक है। तो ये आपने समझ लिया है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में डबल ऑथर या जॉइंट ऑथर के ऊपर जो है वो कार्ड बनाना सीखेंगे। तो, अ, सीरीज शुरू हो ही गई है, तो आप स्टिक रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का लिंक दे दूंगी मैं, जहाँ पे आप आके कोई भी क्वेरी हो तो मेरे से कांटेक्ट कर लीजिए। ओके, तो चलिए please like and subscribe Library Affairs and please share as much as possible. Okay, thank you, bye bye.